हाय मेरे JKT and welcome to educaptain channel once again. तो मेरे भाइयों और बहनों, फाइनली वो टाइम आ चुका है जहां पर अभी तक जो सिर्फ आपके 80 थ्योरी के परेशान कर रहे थे आपको, अब 20 प्रैक्टिकल के और जुड़ गए आपको परेशान करने के लिए। और आपके टीचर्स, आपके सीनियर्स ने आपको और डरा दिया है कि भैया जितना अभी तक इंप्रेशन बना हुआ है ना आपका टीचर पे, वही रिफ्लेक्ट होने वाला है। तो यार वो झूठ तो नहीं है, लेकिन वो पूरा सच भी नहीं है, क्योंकि अभी भी टाइम बचा है जहां पर आप अपना इंप्रेशन सुधार सकते हो और अपने प्रैक्टिकल के मार्क्स को बहुत ज्यादा इंप्रूव कर सकते हो। आपके साथ मैं कुछ पॉइंटर्स शेयर करूंगा जिसने मुझे पर्सनली हेल्प करा है S R C T, S R C C तक पहुंचाने में। तो जल्दी से चलते हैं हम उन प्रैक्टिकल्स पे, उन पॉइंटर्स पे, और ध्यान रखिएगा ये पॉइंटर्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इनको नोट डाउन कर लीजिएगा। तो सबसे पहला, फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट, जिसके ऊपर भी आपने, जिस भी टॉपिक के ऊपर आपने फाइल बनाई है, प्रैक्टिकल फाइल, वो टॉपिक, वो कंपनी, क्या-क्या बनाया उसके अंदर कंटेंट। क्योंकि आजकल तो क्या है ना, फाइल बच्चा खुद अपनी मेहनत से नहीं बना रहा मेरी जान। आजकल क्या है, टीचर प्रोवाइड करवा रही है, दूसरे स्कूल का बच्चा पकड़ लिया, बाहर दे दिया, ये सब चल रहा है। और अल्टीमेटली रिजल्ट क्या होता है, जब टीचर, अ, वाइवा लेने बैठती है तो सबसे पहला क्वेश्चन ये पूछता है, भाई कंपनी बता तूने किस पे बनाया प्रोजेक्ट, और बच्चा ब्लैंक, और वहां से there is no coming back, क्योंकि वो तो बेसिक चीज है, अगर वही गलती कर दी ना यार, तो बस फिर तो आपका काम खराब है, फिर कोई माई का लाल आपका इंप्रेशन ठीक नहीं कर सकता। तो इतनी सी गलती मत करना कि टॉपिक ही ना पता हो आपको। आपका टॉपिक डिफाइंड होना चाहिए, उसके अंदर क्या-क्या बनाया हुआ है आपने, कंटेंट, बैलेंस शीट कौन से ईयर की ली है, अकाउंटिंग रेशियोज कौन-कौन सी निकाली है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा एक्सेट्रा, क्योंकि ये चीज हद से ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, दूसरी बात, आपके जो अकाउंटेंसी की एनालिसिस वाली बुक है उसमें बहुत ज्यादा ऐसे कंसेप्ट्स हैं, ऐसे क्वेश्चंस हैं जो वाइवा में, अ, रिपीटेडली पूछते रहते हैं। ठीक है, जैसे सबसे पहले आपकी फाइल ही अकाउंटिंग रेशियोज पे है, तो अकाउंटिंग रेशियोज के अगर आपको फॉर्मूलाज ही नहीं पता तो टीचर को वहीं समझ आ जाना भैया इसने तो टेप के बनाई है, कॉपी करी है या बाहर से बनवाई है। तो अकाउंटिंग रेशियोज के फॉर्मूलाज, उसके इंप्लीकेशन, खासकर जो इस साल नई रेशियोज ऐड हुई हैं, debt to capital employed, net asset turnover ratio, fixed asset turnover ratio, वो अच्छे से याद होनी चाहिए। ठीक है जी। उसके बाद आपका जो अगला चैप्टर है कैश फ्लो स्टेटमेंट, उसमें कौन सी ट्रांजैक्शन कौन सी पर्टिकुलर एक्टिविटी में जाती है, कैश इनफ्लो है, आउटफ्लो है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। एंड आपके जो पहले दो थ्योरी चैप्टर है, heading sub heading balance sheet कौन से शेड्यूल में बनाई जाती है, उसके कौन से पार्ट में बनाई जाती है, स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल, ये सारी चीजें आपको टिप्स पे होनी चाहिए, क्योंकि ये बेसिक्स है आपके क्लास ट्वेल्थ के, आपके यूजर्स कौन है अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन के, एक्सेट्रा एक्सेट्रा एक्सेट्रा। और उसके साथ साथ सिर्फ ये नहीं बोलूंगा, कई स्कूल्स में कई एक्सटर्नल्स क्लास इलेवेंथ का भी थोड़ा बहुत पूछते हैं, लेकिन वो रिपीटेडली, वो लिमिटेड ही है और उतना ही पूछते हैं। ये चीज मैं आपको बता दूं, कोई नहीं बताएगा। सबसे पहला जो आपका चैप्टर टू था अकाउंटिंग कंसेप्ट्स अकाउंटिंग टर्म्स वाला, वो अच्छे से पता होना चाहिए भैया, डेटर्स क्या होते हैं, एसेट क्या होते हैं, ये वो फलाना ढिमकाना एक्सेट्रा। एक्सपेंडिचर में difference, revenue and capital expenditure में, सेम फॉर रिसिप्ट। ऐसे ही आपका उसी का अगला चैप्टर था अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स। अच्छा, उसमें एक क्वेश्चन बहुत जो मेरे टाइम से चलता आ रहा है, क्लोजिंग स्टॉक ट्रायल बैलेंस में क्यों नहीं आता? भैया क्लोजिंग स्टॉक ट्रायल बैलेंस में क्यों नहीं आता, बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है जो पूछा जाता है और उसका आंसर सिंपल सा है कि भैया closing stock is nothing but the sum of opening stock and purchases. जो लास्ट में माल बचेगा या तो वो पिछले साल का होगा या वो इस साल खरीदा होगा। तो जब ओपनिंग स्टॉक और परचेजेस चले गए तो क्लोजिंग स्टॉक किस हक से जाएंगे? और सिर्फ एक ही कंडीशन में क्लोजिंग स्टॉक ट्रायल बैलेंस में जाता है, जब ट्रायल बैलेंस में एडजस्टेड परचेजेस होते हैं। दूसरा क्वेश्चन, क्लोजिंग स्टॉक कौन सी वैल्यू पे रिकॉर्ड होता है, कॉस्ट पे या मार्केट वैल्यू या नेट रियलाइजेबल वैल्यू? तो इसका आंसर सिंपल सा है कि भैया तीनों में से या दोनों में से जो भी लोअर वैल्यू होगी उस पर रिकॉर्ड होगा एज पर प्रूडेंस कंसेप्ट। तो ये थोड़े बहुत अगर कंसेप्ट की नॉलेज होगी तो उसके आंसर कर पाओगे। लेकिन इसी से हम तीसरे पॉइंट पे चलते हैं कि अगर किसी का आंसर नहीं आता तो हमने कॉन्फिडेंस लूज नहीं करना कि भैया बिल्कुल ही भूल जाएं, बिल्कुल ही एक्टिंग करने लग जाए वहां पर। नहीं आता तो ग्रेसफुली बोलो कि मैम ये मुझे नहीं आता। ऐसा नहीं है कि मार्क्स काटेगी या हर क्वेश्चन के उसने आंसर मार्क्स अलॉट करे हुए हैं कि ये नहीं किया तो एक नंबर कटेगा, ये आंसर नहीं किया तो दो नंबर कटेंगे, ऐसा नहीं है। वो आपका मेन जो वाइवा का ऑब्जेक्टिव है, जो इंटरव्यूज का ऑब्जेक्टिव होता है, वो होता है कॉन्फिडेंस चेक करना बच्चे का, उसकी पर्सनैलिटी चेक करना। अगर उसको कोई चीज नहीं आती, क्योंकि टीचर को ही पता है भैया बच्चा है, एंजाइटी में नर्वसनेस में गलत कर देता है, लेकिन वो सिचुएशन को हैंडल कैसे कर रहा है वो बहुत मैटर करता है। तो ये बात हमेशा याद रखना, किसी भी इंटरव्यू में, आज से आपकी लाइफ के एंड तक के किसी भी इंटरव्यू में बैठो, कॉन्फिडेंस लूज मत करना, भले किसी चीज का आंसर आता है किसी चीज का आंसर नहीं आता, ठीक है। एक्टिंग करके टीचर का टाइम मत वेस्ट करना, ये बात याद रखना। एंड लास्ट, अपनी पर्सनैलिटी बना के चलना, प्रॉपर ग्रूमिंग के साथ जाना इंटरव्यू देने, आपका वाइवा देने, ठीक है। ये गलतियां मत करना कि जैसे अभी तक आपने पूरा साल आपके स्कूल का निकाला है, प्रॉपर शैबीनेस में, आपके शूज पॉलिश, पॉलिश नहीं है, आपके नेल्स नहीं कटे हुए हैं, आपकी शर्ट आयरन नहीं है, तो ये चीज़ है, क्योंकि आप बोलोगे तो बाद में, लेकिन आपके क्लोथ्स, आपकी personality, the way you walk in the room, ये सारी चीज़ें, ये मेरी टीचर ने मुझे बताया था और मैं बस ये ऐसा समझ लो ये पास ऑन कर रहा हूं मैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपका इंप्रेशन पहले ही क्रिएट कर देंगी। तो जहां टीचर का मन भी होगा और आपका नॉलेज भी होगी कि यार बच्चे के बीस में से बीस बनते हैं, लेकिन यार वो ऐसे चल के आ रहा था, यार वो ढंग से बैठा नहीं, या वो बैठने से पहले पूछा नहीं मेरे से इसने, तो ये सारे उन्नीस, अठारह, सत्रह मार्क्स पे ला के छोड़ देगी आपको। तो ये छोटी-छोटी बातें सारी नोट डाउन रखना, ठीक है जी, ये सारी ध्यान में रखना और टेंशन तो बिल्कुल मत लेना, क्योंकि टेंशन में क्या होगा, जो आंसर आता होगा वो भूल जाओगे, वहां पर आप स्टैमरिंग करने लग जाओगे, तो इतनी कोई बड़ी बात नहीं। अच्छा, एक सबसे बड़ा मुद्दा बच्चों का कि सर कैसे बोलें, हिंदी में बोलें या इंग्लिश में बोलें, किस में बोलें, सबसे बड़ा इशू यही है।
ठीक है जी, कई टीचर्स बोल ही देती हैं स्कूल में, बेटे इंग्लिश में बोल दियो, हिंदी में बोल दिया तो वहीं मार्क्स कट जाएंगे, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। ठीक है जी, ये पहली बात सुन लो। पहला मोटिव है आपका आंसर कन्वे होना चाहिए, वो हिंदी हो या इंग्लिश हो कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन अगेन मेरी एडवाइस ये रहेगी कि थोड़े बहुत इंग्लिश वर्ड यूज करते रहना सो दैट टीचर पे अच्छा इंप्रेशन बना रहे। बट अगेन यहाँ पर लैंग्वेज इंपॉर्टेंट नहीं है, आपका कॉन्फिडेंस इंपॉर्टेंट है, आपकी पर्सनैलिटी और आपकी नॉलेज। ठीक है, तो अगर ये पॉइंटर्स आपको अच्छे लगे हो तो प्लीज कमेंट में थैंक्स लिखना, या फिर आपकी तरफ से कोई सजेशन हो तो वो भी लिखना, क्योंकि भैया हम कमेंट पूरे पढ़ते हैं। ठीक है, अब मैं आपको मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and have fun.